Hello students, welcome back to my channel जिसका नाम है a.k. study point। और आज हम डिस्कस करेंगे BSc first year second semester botany का पेपर जिसका नाम है आर्चिगोनिएट्स एंड प्लांट आर्किटेक्चर। ये मेरे पास पेपर का सेट ए है एंड इसका मैक्सिमम मार्क 75 एंड टाइमिंग है डेढ़ घंटे की। इस पेपर से आपके आने वाले एग्जामिनेशन पेपर में कम से कम 40 से 50 क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। एंड, uh, जिन स्टूडेंट्स का अभी पेपर हुआ है तो वो चेक भी कर सकते हैं कि उनके कुछ कितने क्वेश्चन सही हैं एंड कितने क्वेश्चंस गलत हैं। एंड चेक करने के बाद आप ज़रूर कमेंट में बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं question number first. Question number first है, एक ब्रायोफाइट्स टेरिडोफाइट से भिन्न होता है, यानी कि a bryophytes differ from pteridophyte in. सही आंसर होगा ऑप्शन बी, संवहनी ऊतक की कमी, यानी कि lack of vascular tissue. Next question, bryophyte sorry bryology किसका अध्ययन है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी ब्रायोफाइट, यानी कि bryology is the study of, सही answer option D bryophytes. Next question, sphagnum को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा पॉस्काई, यानी कि sphagnum is commonly known as, सही आंसर है ऑप्शन डी पीट मॉस। ये जो क्वेश्चन पेपर है ये Kanpur University का है। Kanpur University को csjmu university के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, केंद्रीय पिथ के बिना एक स्टील का एक स्टील को क्या कहा जाता है? सही आंसर है option A protostele. A stele without a central pith is called option A protostele. Next question number five, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, किसने स्टीलर सिद्धांत का अनुकरण किया? सही आंसर होगा ऑप्शन डी वान टीघम और डॉलेट, यानी कि who proposed the stellar theory, option D van Tieghem and Dolet. Next question है, इसमें कौन सा एक जीवाश्म टेरिडोफाइट्स है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए राइनिया। नेक्स्ट यानी कि नेक्स्ट देखते हैं, which one is a fossil pteridophytes? इसका सही आंसर होगा option A Rhynia. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पोरेंजिया युक्त पत्ती कहलाती है, क्या कहलाती है? ऑप्शन सी सही होगा, यानी कि sporophyll. Sporangia bearing leaf is called a C sporophyll. Next question, question number eight, इनमें से कौन सा हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी स्लेजिनेला, यानी कि which of the following is a heterosporous pteridophytes, इसका आंसर सही होगा स्लेजिनेला। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेरिडोफाइट को भी कहा जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी संवहन क्रिप्टोगेम्स, यानी कि pteridophytes are also called, that is option B is the correct answer, vascular cryptogams. Next question, भूवैज्ञानिक समय पैमाने में किस युग को बीज फर्न की उम्र के रूप में जाना जाता है? सही आंसर होगा option C Palaeozoic. Which era is geological time scale is known as age of seed fern? सही answer option C Palaeozoic. Next question, एक एंडोफाइटिक एल्गा किसके थैलस में मौजूद है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी एंथोसीरस, यानी कि a endophytic alga is present in the thallus of option C Anthoceros. Next question, pseudoelaters किस स्पोरोफाइट्स में पाए जाते हैं? सही आंसर होगा option C Marchantia. Pseudoelaters are found in the sporophytes of option C Marchantia. Next question.
राइजोफोर किस पौधे में पाए जाते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी सिलेजिनेला, यानी कि rhizophore has found in which plant. सही आंसर होगा option B Selaginella. Next question है, लैग अठारह सौ छियानवे प्रेरित एपोगैमी होती है। सही answer option A fern. Lag अठारह सौ छियानवे induced apogamy in option A fern. Next question, ट्रेबेली trabeculated endodermis Casparian strips के समय के साथ है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी सिलेजिनेला, यानी कि trabeculated endodermis with Casparian strips are. सही आंसर ऑप्शन बी सिलेजिनेला के साथ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन सोलह देखते हैं। एपोस्पोरी को सबसे पहले प्रदर्शित किया किसने किया? सही आप ऑप्शन होगा ऑप्शन ए ड्यूरी, यानी कि apospory was first demonstrated by Durie. Next question, next question देखते हैं सेवनटीन, युग्मकों के संलयन को शामिल किए बिना गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट के विकास को किस नाम से, किस रूप में जाना जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी एपोगैमी, यानी कि development of sporophyte from the gametophyte without involving fusion of gametes is known. सही answer option B apogamy. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एजोला पिन्नेटा सबसे बढ़िया जैव उर्वरक है। ऑप्शन डी चावल, यानी कि Azolla pinnata is an excellent biofertilizers for option D is the right answer rice. Next question, archegoniates में शामिल है, क्या शामिल है? आर्चिगोनियट्स में शामिल है option D is the correct answer, bryophytes, pteridophytes and gymnosperms. Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरित एपोगेम्स स्पोरोफाइट के विकास में कौन सा प्रकाश ज़्यादा प्रभावशाली होता है? Option A is the right answer for red. Which light is most effective in the inducing apogamous development of sporophytes? Option A is the right answer, red, uh, for red. Next question 21, बिना स्पोर बने गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट बनता है। Option C apospory. Formation of gametophyte from sporophyte without spore formation. Option C apospory. Next question, mono sorry मैनोक्लिसे क्लिसिलिक लकड़ी किसको संदर्भित करती है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी जाइलम के एक रिंग को। अब question 22, the monoxylic wood refers to, इसका सही answer single rings of xylem. Next question, भारतीय पैलिनोबॉटनी के पिता कौन है? इसका सही आंसर होगा option C Birbal Sahni. Next question, next question है, लाइकोपोडियम है। सही आंसर होगा option B homosporous. Next question, जिसमें जीवाश्म की आंतरिक संरचना को सर्वोत्तम रूप से संबंध संरक्षित किया जाता है कहलाता है। Option B petrifac petrifaction. Next question, palaeobotany का अध्ययन है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी जीवाश्म पौधे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैलियोबॉटनी का बीरबल साहनी संस्थान स्थित है। सही आंसर होगा लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेलामेन ऊतक पाए जाते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन डी एपिफिटिक जड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, एरिल किसके खाने योग्य भाग को दर्शाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी लीची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लैडोल का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी एस्पेरेगस और रस्कस। इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़ तने से किस किन कारणों से भिन्न होती है? इसका सही आंसर होगा positive geotropic nodes and internodes की अनुपस्थिति एंड एक कोशिकीय बालों की उपस्थिति, यानी कि इसका option D is the right answer, इसमें से सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, फिल्लोड का एक रूपांतरण है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पेटियोल यानी कि डंठल। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री देखते हैं क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पॉपकॉर्न है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी मक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाइकार्पिलरी ओवरी एवं पैराइटल प्लेसेंटेशन पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? सही आंसर होगा option A Cruciferae and Brassicaceae. Gyno basic style ovary के आधार से उत्पन्न होती है जो फैमिली की विशेषता है। सही आंसर होगा option B Labiatae. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, राजमहल के पहाड़ बने होते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन सी उत्तरीय hemisphere. Next question thirty seven, Canada balsam प्राप्त होता है। सही आंसर होगा option B Abies. Next question, next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, संवहनीय पौधे बीज पैदा करते हैं लेकिन फल नहीं। सही आंसर होगा option C gymnosperm. Next question thirty seven, sorry thirty nine, transfusion ऊतक किस पौधे की पत्ती में पाए जाते हैं? सही आंसर होगा option A Cycas. Next question, Cycas की रैकिस में संवहन बंडल व्यवस्थित होते हैं। सही आंसर होगा सी ओमेगा के आकार की रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी वन, यदि सभी स्पोर्स एक ही आकार के हों तो पौधा कहलाता है। सही आंसर होगा option B homosporous. Next question, निम्नलिखित एक जीवाश्म हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी यानी कि Lycoperdon, Lepidocarpon, Lepidostrobus and कैलोमो कैलोमोकार्पन, यानी कि तीनों ही होते हैं, तो यानी कि option D is the right answer. Next question हो जाएगा फोर्टी थ्री, इफेड्रिन दवा प्राप्त होती है किससे होती है? ऑप्शन सी यानी कि इफेड्रा से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंखों वाले परागण पाए जाते हैं किसमें पाए जाते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी पाइनस में। नेक्स्ट है पंद्रह, नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, फिल्लोक्लेड उदाहरण है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी नागफनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, पत्तियों का कार्य है कार्बोहाइड्रेट बनाना, वाष्पोत्सर्जन, भोजन संचय, यानी कि ऊपर के सभी, यानी कि option D is the right answer. Next question है फोर्टी सेवन, कैपिटुलम या हेड पुष्पक्रम का वह प्रकार है जो किस परिवार में पाया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कंपोजिटी एस्टेरेशी। नेक्स्ट है फोर्टी एट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट देखते हैं, इन्वोल्यूकर संलग्न है एक एकल मादा फूल जो कई नर फूलों से घिरा होता है और केंद्रक सारक रूप में व्यवस्थित होता है। इस प्रकार के पुष्प क्रम को क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा option B Cyathium. Next question, next question है फोर्टी नाइन, डेंड्रोक्राइनोलॉजी है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए वार्षिक रिंग की प्रकृति का निर्धारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिखरे हुए संवहन बंडल पाए जाते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन बी एक बीज पत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी वन, किसने ट्यूनिका कार्पस सिद्धांत का प्रचार किया? सही आंसर होगा स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी टू, फिफ्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक गैसों के आदान प्रदान में सहायक होता है? सही आंसर होगा option C aerenchyma. Next question, पौधों के एक विकास वलय में होते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए स्प्रिंग वुड और ऑटम शरद wood. Next question, question number fifty four, द्वितीयक वृद्धि अनुपस्थित है। सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का इसमें से कोई नहीं, यानी कि ना तो हाइड्रोफाइट्स में होता है, ना तो जीरोफाइट्स में, ना ही वीजोफाइट, यानी कि option D is the right answer, इसमें से कोई नहीं। अब आएंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव, जलमग्न हाइड्रोफाइट्स के अच्छी तरह से विकसित हैं। सही आंसर होगा option C spongy parenchyma. Next question fifty six, मानव में पौधों से प्राप्त अधिकांश एलर्जी किसके कारण होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी परागकणों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन, द्विनिषेचन की खोज हुई थी। सही आंसर होगा नवाशिन। Option B is the right answer. Fifty eight, पराग का अध्ययन कहलाता है। सही आंसर होगा option A palynology. Next question, next है फिफ्टी नाइन, पोलिनिया पाए जाते हैं। सही आंसर होगा option D Calotropis. Next question है साठ, बंद पुष्पों में होने वाले परागण को कहते हैं। B cleistogamy. Next, next question है सिक्सटी वन, परागकोश की भीतरी परत कहलाती है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी टैपिटम। सिक्सटी टू, बीजांड का प्रकार जिसमें बीजांड द्वार और बीजांड एक रेखा में उपस्थित होते हैं। सही आंसर होगा option A orthotropous. Next question है पौधों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, पौधों में बीजांड किसके द्वारा अंडाशय से जुड़े रहते हैं? सही आंसर होगा option D placenta. Next question sixty four, पौधों में मादा प्रजनन अंगों के भाव का सही क्रम कौन सा है? सही आंसर होगा option B stigma, style, ovary और thalamus. Next question, question number sixty five, एक सुपीरियर अंडाशय वाले फूल को कहा जाता है। सही आंसर होगा option A hypogynous. Next question, question number sixty six, द्विनिषेचन के एक भाग के रूप में एंडोस्पर्म बना होता है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी त्रिगुणित यानी कि triploid. Next question sixty seven, बीज प्रसुप्ति का कारण हो सकता है। सही आंसर है अपरिपक्व भ्रूण, कठोर बीज कोट एवं अंकुरण अवरोधकों की उपस्थिति, यानी कि option D is the correct answer. Next question 68, गैमी उपस्थित होते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन बी कुछ लिवर बर्ड्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69, निम्न में से कौन सा ब्रायोफाइट्स है? सही आंसर होगा option A Funaria. Next question 70, वह स्टील जिसमें जाइलम कई प्लेटें बनाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी प्लेक्टोस्टील। जिम्नोस्पर्म को जीवित जीवाश्म के रूप में जाना जाता है और जुरासिक में विश्वव्यापी वितरण का प्रतिनिधित्व करता है। सही आंसर होगा option A ginkgo. Next question, cork cell की दीवार से जुड़ा मोमी पदार्थ है। सही answer option D suberin, sorry suberin. Next question 73, bicollateral संवहन बंडल पाए जाते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए कद्दू। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विबीजपत्री जड़ों में कितने संवहन बंडल पाए जाते हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए 4। नेक्स्ट क्वेश्चन 75, रेफाइट्स के क्रिस्टल हैं। सही आंसर है कैल्शियम ऑक्सलेट। इस क्वेश्चन पेपर में 100 क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपको 75 क्वेश्चंस ही केवल करने होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 76, एंड एंडोथीशियम को और, को और भी क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा मिडिल लेयर भित्ति। Option C is the right answer. Next question 77, बाह्यवर्ल और बाह्यदल से बने होते हैं कहलाते हैं। आ, सही आंसर होगा option C calyx. Next question है 78, इक्विसीटम में वैलेक्यूलर कैनाल स्थित होती है। सही answer option B vascular bundle.
वैस्कुलर बंडल कह सकते हैं या संवहन बंडल भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 79, किस टेरिडोफाइट्स में पैलेटेड डिस्क स्ट्रोबिलस की विशेषता है? सही आंसर होगा option A Equisetum. Next question, question number 80, Equisetum के तने में वायु गुहाओं की उपस्थिति इंगित करती है। सही आंसर है ऑप्शन बी जलीय हाइड्रोफाइट्स। 81 क्वेश्चन देखते हैं, फ्यूनेरिया में पेरिस्टोमियल दांत होते हैं। सही आंसर होगा option D hygroscopic. Next question 82, Funaria में स्पोरोफाइट चरण अच्छी तरह से विकसित होता है जिसमें शामिल है। सही आंसर ऑप्शन सी फुट सीटा और कैप्सूल। नेक्स्ट क्वेश्चन, एजोला का उपयोग जैव उर्वरक के रूप में होता है, इसमें से सही आंसर होगा option B cyanobacteria. Next question है, एजोला मिट्टी की उर्वरता बढ़ाता है किस क्रम में, सॉरी किस क्रॉप में? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन 85, निम्न में से कौन सा फॉसिल का जीवाश्म प्रकार नहीं है? सही आंसर होगा option D amber. Next 86, पादप जगत के एम्फीबियंस हैं। सही आंसर होगा option A pteridophytes. Next question 87, Cycas की कॉरलाइट जड़ में एक सहजीवी शैवाल होता है। सही answer option A Anabaena. Next question, next question है 88, साइकस में वानस्पतिक प्रजनन किसके द्वारा होता है? सही आंसर होगा option B bulbils. Next question 89, phellem, phellogen और फेलोडर्म को एक साथ कहा जाता है। सही आंसर होगा option D periderm. Next question 90, question number 90, लेंसियो lenticel मदद करती है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी वाष्पोत्सर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन असामान्य द्वितीयक वृद्धि किसमें सॉरी द्वितीयक वृद्धि दिखाई देती है? सही आंसर होगा option C Dracaena. Next question, cork cambium, cork cortex सभी की एक साथ सभी को एक साथ कहा जाता है। सही आंसर होगा option C periderm. Next question 93, दिल के आकार की पत्ती को कहते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन बी हार्ट आकार यानी कि हार्ट शेप्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइकस फैमिली के में किस प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है? सही आंसर होगा option C hypanthodium. Next question है 95, 95 क्वेश्चन देखते हैं, किसके तने में चार उल्टे संवहन पाए जाते हैं? सही आंसर होगा निक्टेंथस, यानी कि option D is the correct answer. 96 देखते हैं क्वेश्चन, कौन सा परागकण एलर्जी का कारण बनता है? सही आंसर होगा option D parthenium. Next question 97, चतुष्कोणीय स्थिति पाई जाती है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रेसिका कंप्रेस्टिस यानी कि सरसों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराग जीविता है। ऑप्शन ए अंकुरित होने की क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन 99, ब्रायोफाइट के निवेदन निषेचन होगा, सॉरी ब्रायोफाइट्स में निषेचन होता है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी पानी की उपस्थिति में। ना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 100, ये लास्ट क्वेश्चन है। साइकस रेवोल्यूटा को लोकप्रिय रूप से भी जाना जाता है, सागो पाम के रूप में भी इसको जाना जाता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए एंड कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि आपके कितने सही क्वेश्चंस हो रहे हैं एंड जिनके भी रिलेटिव्स, फ्रेंड्स, दोस्त जो भी हैं उनको आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं जिनका अभी हाल ही में एग्ज़ाम हुआ है। एंड वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.